योट्यूब चैनल वर्ल लिट्रिचर आज टॉपिक हम लोग डिसकस करने वाले हैं वो है इंदी कैसल ओफ माइ स्किन बाय जॉर्ज लेमिंग इस नॉवल को आज हम लोग डिसकस करने वाले हैं ये नॉवल सबसे पहले 1953 में पब्लिश हुआ था और इसकी अगर हम लोग बात करें बार्बेडियन ओथर जॉर्ज लेमिंग ने इसको जो है वो लिखा था उसके बाद जॉर्ज लेमिंग के अगर बात करें अपने राइटर की तो इनके बर्थ हुई थी 1927 में जून एट बार्बडोस में जो के एक प्रॉमिनेंट कारिबियन नॉवलिस थे साथ ही साथ ऐसी से और पोईट थे उसके बाद अगर कारिबियन लिट्रीचर के हम लोग बात करें तो उसमें एक लीडिंग फिगर के तोर पर इन्होंने अपना रोल प्ले किया साथ ही साथ इन्होंने पोस्ट वार पीरिट में बहुत ज़ा काम किया और इन्होंने ऐसे थीम्स पे काम किया जैसे कलोनियलिजम, आइजेंटिटी एंड ये अफ्रीकन डास्पोरा नॉवल के टाइटल की बात करें जैसे के हमारा टाइटल है in the Castle of my Skin Castle को हम लोग as a metaphor यहां पर use कर सकते है जिसका meaning होता है self यहां फिर body मी और skin जिसका literal हम लोग figurative है meaning ले सकते है एक्ट्री में यहां पर बात हो रही है self being की के जैसे castle का meaning होता है self और body एक इनसान की जो personal growth है उसका personal experience है साथ हिसाथ जो हमारी skin means के हमारा जो mind है उसके अंदर जो एक self being है हमारी soul के अंदर जो self being है उसका जो experience है उस सीज़ को हम लोग इसमें discuss करते हैं साथ ही साथ अगर हम लोग इसमें अगर इसका deeper meaning देखें तो इसमें safety और identity का meaning भी आता है इसको हम लोग castle कहते हैं एक इनसान के जो self होती है हर इनसान के अंदर एक self opinion होता है self thought होती है वो जो self है उस सीज़ को हम लोग यहां पर castle ले सकते हैं और जो protagonist है हमारे इस novel की story का वो उसमें जो है वो different changes होते हैं उसकी journey में उसकी life में external जो forces हैं उस पे influence करती है साथ इसकी जो understanding है वो develop होती है और जो world का उसका view है वो increase होता है तो इस चीज़ को हम लोग इस title के through जो है वो represent करते हैं in the castle of my skin के किस तरह से protagonist की जो life है उसकी जो journey है उसने जो hardships को face किया उन सब को एक title दिया गया in the castle of my skin इसके characters को discuss करने से पहले अगर हम लोग इस अपने novel के बात करें तो इसको Somerset Mugum Award भी मिला है इस novel को साथ ही साथ ये एक semi autobiographical novel है George Lemming का इसके अंदर इनोंने अपने जो personal experience है इनके childhood memories है और जो इनका experience का life का उसको इनोंने लिखा है साथ ही साथ इनोंने क्लोनलिजम को क्रिटीक किया है और इनोंने कैर्बिन कल्चुर को भी जो है वो दिखाया है अपने इस novel इनोंने क्रेक्टर है हमारा पास GS जो के protagonist है इस हमारे novel का ये एक young boy है और इसको Lemming ने बिल्कुल अपने ही जैसा इसमें दिखाया है और इसका जो क्रेक्टर है वो बिल्कुल George Lemming के जैसा है इसके अंदर इनोंने अपने experiences को बताया है जो के GS protagonist है साथ ही साथ उनकी जो journey है चाइल्ड हूल से एक young age तक आते आते और जो colonial society की transition है उसको ये represent करता है जो के हमारा protagonist है GS उसके बाद हमारा पास second character है पा एंड मा जो के GS के parents है और ये older generation को represent करते है और इनके through जो हमें traditional values है उनका पता चलता है कि Caribbean culture कैसा है वहां की traditional values है वो कैसी है और ये एक working class को जो है वो represent करते है और जो working class की struggle है ये उसको भी represent करते है colonial rule के दुरान जब कोई society होती है तो उनको कौन सी hardships को face करना पड़ता है उन सब चीजों को ये represent करते हैं पा एंड मा अब उसके बाद हमारा third character है जो कहें Trumper का character Trumper जो है वो GS जो के protagonist है हमारे story का उसका friend है और ये यहां से migrate करके United States चला जाता है अब वहां जाके ये वहां का environment देखता है वहां की society, वहां की politics हर चीज़ को जो है वो judge करता है और अपना जो इसका vision है वो उसको broader से broader करता है जो कहें boy blue ये भी जो है वो GS हमारे protagonist का जो है वो friend है और साथ ये साथ village life में इसके जो participation है वो काफी जादा है ये काफी जादा ये discussions करता है जो matters होते है village के और जो youth को है ये उसको represent करता है उसके बाद हमारे पास हमारे last character है Mr. Slime ये teacher है और local leader है और ये जो है politics में involved है और जो villagers की efforts होती है land को buy करने में ये उसको काफी जादा sport करता है ये complex character है जिसमें हमें ambiguities नज़राती है leadership भी है clonal context भी हमें नज़राता है हमें इसमें hop भी नज़राती है means पे इसकी mix-ups ये एक personality है जो हमारे सामने आती है उसके बाद है the old woman old woman जो है वो एक significant figure है इसमें जो के wisdom और traditions को दिखाती है अपने character के through जो older generation कैसी थी उन सब चीजों को ये represent last character जो इस story का है Mr. Cretan जो के white land owner है जो के clonalism को यहाँ पे represent करते है कि ये जो clonal power है वो whites की है इस village में और जो villagers की lives पे impact होता है Mr. Cretan के वज़ा से वो इस character के through हमें जो है वो story में पता चलता है story हमारे novel की इस तरह से start होती है कि village हमें सबसे पहले जो है वो दिखाया जाता है इस village में एक boy रहता है जिसका नाम है GS अब वो 90 ये और है उसकी बर्दे होती है और उसके बर्दे पे जो है वो celebrate नहीं कर सकता बट villagers इस बाफ पे बहुत जादा happy होते है कि जो है इसकी बर्दे पे जो है वो एक blessing आई है rain हुई है बारिश के वज़ा से सारे villagers बहुत जादा खुश होते है बट GS के लिए एक बहुत sad thing होती है क्योंकि जब भी इसकी बर्दे होती है सब ही जो है वो rain का सीजन स्टार्ट हो जाता है उस village में अभी जो village है इसमें क्राइटन village इसको कहा जाता है जो के इसको कभी-कभी जो है लिटल इंगलेंड का भी title दिया जाता है अब यहां पे बहुत जादा population है इस village में population के साथ-साथ यहां के जो लोग हैं वो बहुत collectiveness पे togetherness पे जो है वो believe करते हैं और एक unity पे जो है वो believe करते हैं अब further story में यह होता है कि यहां पे racial और class tensions भी पाई जाती है क्योंकि British rule जहां होता है वहां पे racial और class tensions तो पाई ही जाती है कि वो आके यहां पे जो इसको देखना स्टार्ट कर देते हैं अपनी fences पे चड़कर और जो है वो एक दूसरे से बहुत ज़्यादा यहां पे एक mimicry का जो है वो महाल बन जाता है बट इसके जो mother है वो काफी ज़्यादा उनको बाते सनाती है और सारे boys जो है वो भाग जाते है अब होता क्या है then GS के जो है वो school days को दिखाया जाता है कि किस तरह से school में जो है वो empire day को मिनाया जाता है अब जब empire day होता है तो वहां पे होता क्या है कि queen का birthday होता है तो इस वज़ा से उसको empire day कहा जाता है उस दिन queen की जो birthday है वो celebrate की जाती है inspector आता है और वो speech देता है special relationship पे जो Barbados और England के आपस में है इन दोनो regions के आपस में relationship है उन पे बात होती है boys जो है वो सारे मिलकर जो है वो बात करते है कोईन की जो जिस पे king का face बना हुआ है और बात करते हैं कि हम यह जो कोईन यूज कर रहे हैं जिस पे king का face बना हुआ है क्योंकि king तो उनका नहीं है क्योंकि यह सब तो black है तो white king का जो face है उस कोईन पे लगाऊना means कि slavery के अलामत है कि यह जो village है वो slavery में अपने life को गुजा रहा है अब होता यह है कि old woman और man जो है वो events को discuss करते हैं जो कि flood से पहले तक थे कि flood से पहले यहाँ पे village की life के आती और अब जो है वो village की life कितनी change हो चुकी है और Mr. Slime जो है उन्होंने एक penny bank स्टार्ट किया हुआ है जो कि एक friendly penny bank है जिसमे सारे villagers अपनी जो pennies है यहाँ पे इनकी जो भी income यहाँ पे इनकी जो भी money है वो उसको collect करवाते हैं यहाँ पे यहाँ कि वो काफी ज़्यादा इस पे trust करते है Mr. Slime पे अब village में एक और event भी होता है यहाँ पे cakes के लेकर कोई आता है और सभी villagers उनसे cakes जरूर लेते हैं और यह event इस villager का बहुत important है जो कि culture को यहाँ के को दिखाता है स्टोरी में further यह होता है कि slime जो कि as a leader यहाँ पे काम करता है फिर वो बताता है कि वो एक political कुछ काम होते हैं जो कि docks एक जगह है वहाँ पे political uphevels हो रहे होते हैं वहाँ पे यह काम कर रहा होता है और साथ ही साथ world war 2 जो है वो start हो जाती है जो कि यॉरप में start होती है लेकिन अभी तक इस village तक उस war का इतना impact नहीं आया होता बट impact जो है वो आना start हो जाता है अब जो GS है वो as a why यहाँ से education हासल करता है उसको scholarship मिलती है फिर वो high school चला जाता है फिर वो difference देखता है कि English जो education उसका कितना difference है हमारे जो Caribbean education हों का आपस में बहुत जादा difference है और जो Trump पर है वो भी US मूव कर जाता है अब जो वो US चला जाता है तो उसके बाद वो वहाँ के जाके life देखता है जो कि totally different होती है boy blue और bob इसके friends अपने अपनी इन्होंने jobs जो है वो सबने start कर दी होती है अब story जो है वो अपनी end तक जारी होती है और story end पर इस तरह से जाती है कि village के जो landlords है वो यहाँ का बहुत सा area जो है खरीदना चाते है ताके वो इस पे और further जो है वो control कर सके और इस तरह से ताके जो colonial power है उनकी वो increase हो सके और लोगों को यहाँ के suppress कर सके और जो कैर्बिन culture उसको बिल्कुल destroy कर सके GS जो है अब उसको जो है वो job मिल चुकी है Trini Dad में यह वहां के पास ही कोई location है जहां पे अज़ा English teacher यह पढ़ा रहा होता है वापस जब आता है तो उसकी mother के साथ clash होता है you are not doing very well तुम बहुत अच्छा काम नहीं कर रहे हो जो तुम कर रहे हो but Trump पर वापस आता है वो America और जो उसकी सारी stories है वो GS को बताता है और उनको inspire करने के कोशिश करता है but GS जो है वो एंड पर यह होता है कि Trini Dad में जो है वो again चला जाता है अपनी जोब को continue करने के लिए और यहां पे जो story है वो खतम हो जाती है actually में जो story है इसमें सबसे पहले तो semi autobiographical story थी तो GS की through दिखाया गया है किस तरह से एक culture है जहां पे village है और village में सब लोग मिलकर रहते हैं मिलकर रहते हैं उनका हर neighbor को दूसरे neighbor की बिल्कुल पूरी खबर है कि उसका neighbor कर क्या रहा है पहली बात यह है उसके बात क्लोनिलेजम का किस तरह से impact होता है कि जो whites है वो कहां कैसे यहां से जो land है वो खरीदना चाहते है land खरीद कर क्या है कि वो suppress करेंगे उनको मजीद colonized करेंगे third जो है वो हमें यहां पे पता है कि self awareness कैसे आती है कि एक childhood से आप एक village में थे उसके बाद आपने educationally high educationally और then as a English teacher आपने जॉब को continue किया और अपने village को छोड़ कर एक long liners की world में चलेगे कि आपका profession जो teaching है वो दूसरी area में है तो GS जो है वो long liners और alone का जो हमें हो भी थी further अगर हम लोग इसमें बात करें तो किस ताह से society जो है self discovery होती है और जो एक larger world है उसके अंदर आपकी self की क्या respect है या पिर आपकी self है कि actually में वो हमारा जो protagonist है वो सीखता है उसके बाद वो हमेशा के लिए इसको छोड़ कर चला जाता है और एक new chapter अपनी life यहाँ पे हमारा lecture खतम होता है वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा थैंक्स फूर वोट्ट